Hello friends, welcome to my YouTube channel ViaNet Health. मैं हूं आपके साथ भव्या। तो आज की इस हेल्थ वीडियो में हम बात करेंगे मोतियाबिंद के बारे में। मोतियाबिंद हमारी आंखों की रोशनी को कम कर देता है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताऊंगी जिससे आप भी मोतियाबिंद के उपचार कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को। Tip number one, triphala powder, जो आपकी आंखों की हर तरह की बीमारी को बचा के रखता है। तो अगर आपको भी मोतियाबिंद के लक्षण दिखाई देते हैं या फिर आपको मोतियाबिंद है तो आपको डेली सुबह उठकर एक चम्मच त्रिफला पाउडर के अंदर आधा चम्मच घी और एक चम्मच शहद मिलाकर पीना है। पर ध्यान रहे कि इसको आप खाली पेट ही पिए। इसको पीने से आप मोतियाबिंद जैसी बीमारी से बच सकते हैं। टिप नंबर टू, आंवला। आंवला के अंदर विटामिन सी अधिक क्वांटिटी में पाया जाता है। तो डेली अगर आप तीन या चार आंवलों को खाएंगे तो इससे आपके आंखों की रोशनी तेज़ होती है और मोतियाबिंद जैसी बीमारी भी जल्दी ही दूर हो जाती है। आप चाहे तो आंवले को सूखा भी खा सकते हैं या फिर आंवले की सब्जी बनाकर भी ज़रूर खाएं। टिप नंबर थ्री, अंगूर। अंगूर के अंदर ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे आँखों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं। तो डेली अगर आप ताज़े अंगूर का सेवन करेंगे तो यह आपको मोतियाबिंद जैसी बीमारी से बचा सकता है और आप चाहे तो अंगूर के रस को भी पी सकते हैं। टिप नंबर फोर, बादाम। बादाम के अंदर मौजूद कैरोटेनॉइड्स आपकी आंखों को मोतियाबिंद से बचाता है, इसलिए डेली सुबह उठकर आपको चार या पाँच बादाम पानी में भिगोकर खाने चाहिए। अगर डेली आप इसको खाएंगे तो आपकी आंखों की रोशनी और भी तेज़ हो जाएगी। टिप नंबर फाइव, पालक। पालक और हरी सब्जियां हमारी आंखों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं और इसके अंदर ऐसे विटामिन्स और प्रोटीन्स होते हैं जो हमारी आंखों की रोशनी को और बढ़ा देता है। तो डेली आपको हरी भरी साग सब्जी और पालक को ज़रूर खाना चाहिए, इससे आपके मोतियाबिंद के लक्षण भी दूर हो जाते हैं। टिप नंबर सिक्स, हल्दी। हल्दी एक ऐसी औषधि है जो आपकी आंखों की हर बीमारी को दूर करती है। तो आज से आपको भी अपनी खाने वाली चीज़ों के अंदर हल्दी का प्रयोग शुरू कर देना चाहिए। हल्दी आपके शरीर और आपके स्वास्थ्य दोनों को ही हेल्दी और फिट रखती है। टिप नंबर सेवन, गाजर। गाजर के अंदर विटामिन सी अधिक पाया जाता है, या फिर गाजर के जूस को पिएंगे तो आपकी आंखों की रोशनी और भी बढ़ जाएगी। गाजर के अंदर ऐसे तत्व होते हैं जो आपको मोतियाबिंद जैसी बीमारी से दूर रखता है। तो यह सब थे मोतियाबिंद के घरेलू उपचार। अगर आपको भी मोतियाबिंद की प्रॉब्लम है तो इन घरेलू उपचार को फॉलो कीजिए। तो आज की इस हेल्थ वीडियो में इतना ही। ऐसी ही और हेल्दी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल vianet health को सब्सक्राइब कीजिए। Till then eat healthy and stay fit. Thank you. आज की इस हेल्थ वीडियो में हम बात करेंगे कोलेस्ट्रॉल की। आज की इस हेल्थ वीडियो में हम बात करेंगे भीगे हुए बादाम खाने के फायदे।